इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अर्थक्विक के बारे में, चप्टर सम नैट्रल फिनामोना में से, तो इस वीडियो को एंट्रक जरूर देखें, हेलो फ्रेंद्स, वेलकम तो मैं चैनल, डिजिटल इस्कूल, लेट्स स्टार्ट, अब अर्थक्विक कैसे आता है, अर् जब जो डिज आ इस अर्थ क्रस्थ की, अब मैंने अपको बताया था जो हमारी अर्थ की क्रस्थ है, जब बनी बनी हो ऺिस निह निहीं है और जो प्लेट्स हैंड ओ मोश्न में रहते हैं वो 2017 हमेशा मोश्य किई लोग लेट यह मैं istiय। भी दूसरे को स्लाइड करें तो उसकी बाइड करते है अंगर होता है Espero नम्बर एसार को नम्बर है क्या बूलता है इंट प्लेट होती है कि अब जो स्लोली मूव करती हैं अब जो दोनों रीजन है और कोई कर्क होने के एक तो स्लाइट में दख सकते हो एक किया कर दो सॉच यह ईक दो स्लाइट कर देन जा रही हैarken दो एक दिसरे को ऋ pleasing ऑस्लाइट आध बजया है। होता है कि जो एक प्लेट को दो स्लाइड पस करती है मतल Hamm करे़ों कुर प्लेड प्लेड कहं0 रुक जाति है ड्रूस रुक जाती है लेकिन जो है मोशन में रहती है हमेशा तो वो जो है बहुत एक जुसे को जो है प्रेशर लगा रही होती है मतलब अपने आपको प्रेशर लगा रही होती है कि वो मूव कर सके और प्लेट जो है बहुत ज्यादा प्रेशर लगा रही है कि वो वहां से मूव हो जाए लगा रिए यह हैं तो इतना आप effort both प्रेशन पर आहाँ जब इतना धमा चैनल उंस जाते हैं जो rocks होती है, plates के आसपर, वो break हो जाती है, और जब rocks break हो जाती है, तो बहुत सारी energy release हो जाती है, और जो earth की surface है, वहाँ पर waves पर use हो जाती है, और earth की जो surface है, वो shake करने लग जाती है, उस shaking को हम बोलते है, earthquake, when the rocks of the earth crush break, the earthquake occurs, releasing a tremendous amount of energy, अब जब दो plates थी, एक दूसरे को slide pass कर रही थी, तो एक दूसरे जब वो rub होई, तो वो जो है, अब जो है roughness होती है, तो उसकी वज़ा से वो वहाँ पर रुख गई, अब दूनों plates जो है, उनको move होना है, वो बहुत ज़्यादा pressure लगा रही है, move होने के लिए, वहाँ पर pressure जो है build up होता जा रहा है, जब pressure बहुत ज़्यादा high हो जाता है, तो plates के आसपार जो rocks होती है, वो break हो जाती है, जब rocks break होती है, तो बहुत सारी energy release होती है, और जो earth की surface है, वो shake करने लग जाती है, तो shaking को हम बोलते हैं, जब वो earth surface shake करती है, उसे हम बोलते है, earthquake, तो यह first reason है कि earthquake कैसे आता है, अब हम देखते है, second reason, second क्या है, plates collide with one another, अब जब plates जो है यह दूसे को collide करती है, मतले है एक plates जो है इस direction में जा रही है, और एक plates जो है इस direction में जा रही है, तो जब दो plates जो है इस direction में जा रही है जब इस उसे टक्राती है को लाइड करती है तो क्या होता है कि आर्थ की क्रस्ट में बहुत disturbance हो जाती है वहां पर बहुत disturbance हो जाती है तो उसकी वज़ा से बहुत energy होती है और जो waves है वो produce हो जाती है एर्थ की surface पर उसे हम बोलते हैं सिस्मिक wave इनके बारे में आगे देखते हैं तो waves produce होती है एर्थ की surface है वो shake करने लग जाती है उस shaking को हम बोलते है जो shaking हमें felt होती है उसे हम बोलते है earthquake due to which a tremendous amount of energy is released causing shaking on the earth surface this shaking is felt as an earthquake earthquake तो क्या होता है कि जब दो plates opposite direction में move कर रही होती है और एक दूसर से collide करती है तो क्या होता है कि earth की crust में disturbance हो जाती है जिसकी वज़ा से बहुत सा energy release होती है और जो earth की surface है वो shake करने लग जाती है उस shaking को हम बोलते है earthquake तो यह दो reason थे कि earthquake क्यों आता है जब दो plates जो एक दूसर को slide pass करती है यहां फिर एक दूसर से collide करती है तो इनकी वज़ा से जो है earthquake अकर होता है और एक और important note है वो क्या है कि tremors on the earth can also be caused when a volcano erupts or a meteor hits the earth or an underground nuclear explosion is carried out तो जो tremors होते हैं shaking होती वो और भी कुछ reason से होति है वो क्या होता है जब कोई walkan erupt होता है जब कोई walkan erupt हो तब भी tremors felt हो सकते है अगर कोicable hit करे और को तब भी tremors felt हो सकते हैं यह पिर कोई underground मतलब कोई underground कोई nuclear explosion हो कोई carried out हुआ हो nuclear explosion किया गया हो तो भी जो है earth की surface पे tremor जो है shaking जो है मैसूस की जा सकती है अब हमने देख लिया कि earthquake कैसे आपकर होता है कैसे cause होता है अब कुछ terms इससे related उनके बारे में हम देखते हैं आगे कुछ terms related to earthquake वो देख लेते हैं seismic zone तो seismic zone क्या होता है the weak zones where earthquakes are more likely to occur are known as seismic zones और fault zone जो weak zones होते हैं मतलब जो ऐसे zones होते हैं जहां पर earthquake जो हैं बहुत ज़्यादा आते हैं तो उन्हें हम बोलते हैं seismic zone या फिर fault zone जो weak zones होते हैं earth के जहां पर earthquake जो हैं बहुत ज़्यादा आते रहते हैं उन्हें हम weak zones को क्या बोलते हैं seismic zone या फिर fault zone earthquakes are caused by the moment of the plates यह तो हमने देख के लिए हैं हमारे जो plates हैं earth crust की हो जो हमेशा मोशन में रहती हैं तो जब उनकी movement की वज़ा से तो खोगता है जब दूसरे को slide pass करती है या फिर यह चुझा में करती हैं तो क्या होता है अथ्क्विक अपकर होता है तो अर्थ्क्विक कि होते हैं because of the moment of the plate की वज़ा से The boundaries of the plates are weak zones where earthquakes are more likely to occur. अब जो plates हैं एक दूसरे को slide pass करती हैं, जो collide करती हैं, तो मतलब क्या होता है कि दूसरे की boundaries से touch हो रही हैं, तो जब जो boundaries होती हैं, आज़ प्लेट की, वो जो होती हैं, वो weak zones होती हैं, जो eddies होती हैं, प्लेट की, वो weak zones होती हैं, क्योंकि mostly जो earthquake हैं, वही पर अपकर होती हैं, अब इंडिया में कौन-कौन से weak zones हैं, इंडिया अरिया मोस्ट रैटन आर कश्मीर, वेस्टर एंड सेंटर हिमालिया, तो जो यह एरिया से ना, इंडिया के, यह weak zones हैं, जहां पर जो हैं, earthquake जो हैं mostly अकर होते हैं, कौन-कौन से हैं, कश्मीर है, वेस्टरो, सेंटर हिमालिया से है, नौथ ही से, रन अव कच्छ है, राजस्थान है, और कुछ एरिया साउथ हिंडिया के भी हैं, वो भी, सिस्मिक जोन में आते हैं, देंडर जोन में आते हैं, next is richer scale, अब richer scale क्या होता है, the power of an earthquake is expressed in terms of magnitude on a scale, अब पहले आप यह देखें कि जो पावर है, उसकी जो पावर होती है, वो हम देखते हैं, इसमें express करते हैं magnitude में, उसमें magnitude में देखा जाता है, और इसको कहां पर देखते हैं कितना magnitude आया है, scale पर, उस scale को बोलते है, richer scale, तो power हम देखते हैं magnitude में, और magnitude कितना गया है, मतलब कितनी power का earthquake आया है, वो हम देखते है, richer scale पर, उससे पता चल जाता है, जो earthquake है, वो कितना destructive है, उसमें के magnitude से पता चल जाता है, destructive earthquakes have magnitudes higher than 7, मतलब अगर 7 magnitude से ज्यादा का earthquake आये, वो destructive होता है, वो major होता है, अब जो बुज और कश्मी में आया था, उसका जो magnitude उठाना, वो 7.5 से जादा था, बुज और कश्मीर earthquakes has magnitude greater than 7.5, इनका जो magnitude है, वो 7.5 से जादा था, इसलिए बहुत जादा major थे, बहुत जादा destructive थे, तो अब हमने seismic zone और richer scale के बारे में देख लिया, आगे हम देखते है, सिस्मोग्राफ के बारे मे सिस्मोग्राफ, अब सिस्मोग्राफ क्या होता है, earthquake tremors produce waves on the surface of the earth, these are called seismic waves, जब earthquake आता है, जब earth shake करना जाती है, जब tremors produce होते है, तो क्या होता है, कि earth की surface पे waves produce होती है, उन waves को हम बोलते है, seismic waves, अब मैंने आप सुक बताया था, कि जब दो plates एक जूसरे को slide pass करती है, या प seismic waves, the waves are recorded by an instrument called a seismograph, तो जो instrument इस waves को record करता है, उसे हम बोलते है, seismograph, अब यह कैसे काम करता है, देखते हैं हम आगे, the instrument is consist of heavy weights suspended freely with the help of a spring from a strong support, तो क्या होता है, कि instrument किसका, आप यहां figure में देख सकते है, तो इस तरह का instrument होता है, तो क्या होता है, कि instrument में क्या होता है, कि heavy weight होता है, यह क्या होता है, attach होता है, एक string के साथ, इस string के साथ attach होता है, बिल्कुल freely suspend होता है, यह string के साथ attach होता है, और यह string जो है, एक strong support के साथ attach होता है, मतलब यह support होता है, यह earth की surface पो लगा होता है, इस के साथ जड़ा होता है, तो क्या होता है, कि support के साथ एक spring लगा होता है विछ स्प्रिंग के वैं फ्रीलिउस्पेंद um ऑप हेवी dłिच गाता है यहां पे यहां पे जायrift के साथ क्या होता है plus he. जो डयए कर सकता है उसपर उससे नां पर मरत नब लगा उता है दपन अठाइस्ट वाम मम्वों funky लाई당 मीचला लैं वंजう ना के when Earth shakes the space of seismograph also shakes Rebecca अब अई आहिए उर्थक ईसक कका और रही है जो अदो पिछ टने लग में च्पते है आक फॉन है कि ऑड है लेकिन बारल हभी विब घर दो हाते हैं चाहिए ये विदले का कहता है ये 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 the graph paper shakes and the pen attached through suspended weight records the vibration produced by the earthquake on the graph paper तेकिन जो ड्रॉम है जिससे graph paper लगा होता है वो भी शेकर लग जाता है और जो pen attach होता है इस weight को जो pen attached ने weight पे यह का है रिकॉर्ड कर लेता है जो वाइब्रेशन पर रिप्रेशन होती है जो अर्थकर्ट जो आता है तो क्या होता है, vibrations होती है, Earth shake करने आती है, तो vibration produce होती है, वो graph paper चो रिकॉर्ड कर लेता है, तो वो जो pen होता है, वो record कर लेता है, उन vibrations को हम क्या बोलते है, seismic wave, इस रिकॉर्ड, seismic waves on a paper, by studying this wave, scientist can construct the complete map of the earthquake, तो seismic waves को record कर लेता है paper को, और उनको scientist study करके एक पूरा map बना लेते हैं earthquake का, कि कहां पर earthquake आया है, क्या उसका epicenter है, क्या focus है, कितने magnitude का है, बस उस seismic waves से वो पूरा map बना लेते हैं, पूरा सब कुर निकाल लेते हैं, उस earthquake की पूरी detail निकाल लेते हैं, तो seismic graph क्या होता है, समझा गया, क्या होता है, क्या होता है, एक heavy weight होता है, जो previous suspend होता है, इसकी health पर, string की health पर स्ट्रिंग लगा होता है, बहुत सारे, एक strong support को, और वो support जो होता है, वो earth की surface पर लगा होता है, सिस्मोग्राफ का श्रेकल लगता है लेकिन जो Keep no सिस्मिक वेव्ट को रिकॉर्ड कर लेता है और सांटिस उसको सड़ी करके फूरा मैप बना लेते हैं अब आगे देखते हैं कि हमें क्या करना चीए अब अब कर हो जाए लास्स इस, protection against earthquakes, अब earthquakes के against हम कैसे अपने आपको protect कर सकते हैं, earthquakes can be highly destructive as they are not predictable, so it is necessary to take some precautions, अब हमें यह पता है कि earthquakes अगर major earthquakes से आते हैं, तो कितने destructive हो सकते हैं, बड़ यह predictable नहीं होते हैं, इनको predict नहीं किया था सकता, तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम पहले से precaution लेकर चलें, कहां पर especially वो zones, जहां पर जो big zones होती हैं, जो seismic zones है, जो fall zones है, especially वहां पर जो लोग रहते हैं, उनको तो पहले से precaution लेकर रखना थी है, All the buildings and houses in seismic zones should be designed in such a way that they can withstand major tremors, अब जो seismic zones हैं, हमें पता ही है कि वहां पर जो earthquakes हैं वो कभी भी आ सकते हैं, और कितने dangerous हो सकते हैं, तो इसलिए पहले से ही जो वहां पर जो लोग रहते हैं, वहां पर जो लोग घरों में रहते हैं, जो घर हैं वहां बिल्डिंग से इस तरह से design करें, कि वह जो earthquake को जो tremors हैं उनको जेल सकें, जो shaking होती हो जेल सकें, इस तरह से construct किये जाएं, In highly seismic area, the use of mud or timber is better than using heavy construction materials, in case the structure falls, the damage will not be heavy, जो seismic area, जो weak zone से हैं, वहां पर क्या करें, जो construction करें, उसमें mud or timber कर इस्तिमाल किया जाएं, मुलब heavy construction material ना यूज किया जाएं, timber यहां पर mud कर इस्तिमाल किया जाएं, क्योंकि अकर by the time the structure falls, वह building गिर जाएं, वह construction जो है तो तोट जाएं, तो damage जो है जदा हेवी ना जदा हैं, जदा हेवी ना ठीक है, जदा है, the cupboards and the shells should be fixed to the walls, so they do not fall easily, जो cupboards होती हैं, जो shells होती हैं, जो seismic area हैं, जो seismic area हैं, उनकी बात हो रही है, क्या हैं, उनको क्या करो, वाल के साथ fix कर दो, जब अगर शेकिंग हो अज़की तो वह गिर ना जाए, कोई बैठा हो, उसके बार, cupboards गिर जाए जाए जाए, तो उमर सकता है, तो इसलिए वह इसको जो है, वाल के साथ, माउंट कर दो, the object like clocks, photo frames, water heater should be bounded properly to the wall, so they should not fall on the people during earthquake, जो जो objects हैं, जाए clock हो गया, photo frame हो गया, water heater जो होते हैं, कितने heavy होते हैं, तो प्रॉपली mount हो, मतलब प्रॉपली लगे हो वाल के साथ कि अगर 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 बैचांस earthquake की वज़र से वह गिर जाते हैं, तो किसी के ऊपर गिरे ना, किसी के ऊपर गिरे ना, तो ऐस तरह से उसको mount कर दो, all building should have fire fighting equipment in working order, अब हर building की पाद जो है fire fighting equipment होते होना चाहिए, क्योंकि earthquake की वज़र से आग भी लग सकती है, तो उससे बचने के लिए equipment होना चाहिए, अगर आप घर पे हैं तो आप क्या करें, earthquake का जाए, take shelter under the table and stay there till the shaking, अब आप घर पे हैं और अगर earthquake का जाता तो क्या करें, आप table के नीचे बैट जाए, और तब तक वही रहें जब तक shaking बनना हो जाए, और जो है shake करना बनना कर दे, stay away from tall and heavy objects that may fall on you, the tall and heavy objects that may fall on you, इन से दूर रहें, आपके उपल न गिर जाए, आपके उपल न गिर जाए, if you are in bed, do not get up, protect your head with a pillow, अब बैट पे लेते हुए हैं और एक्डम से आपको एक आजए, तो क्या करें, आपने आपको अपने head पे pillow रख लीजिए, और वहां से उठे था, if you are at outdoors, अगर आप बहार हैं, तो क्या करें, find the clear spot away from buildings, trees, and overhead power lines to drop to the ground, तो क्या करें, अब अब अर्थ कुई का दे तो देख लीजिए, खाली जगा हो, बिल्कुल खाली जगा हो, आजपस buildings ना हो, trees ना हो, power lines ना हो, क्योंकि अगर shaking की वज़से, वह अगर वह कमजूर है, अगर वह तूट गए, गिर गए, तो आपके उपर ना गिर जाएं, इसलिए, बिल्कुल खाली spot, बिल्कुल clear spot पर चले जाएं, if you are in a car or a bus, do not come out, drive car slowly, do not come out till the tremors stop, अगर आप car में हैं, अगर आपको कोई भी doubt हो, तो मुझे comment section में जुरूर बताएं, अगर आपको science और math के related videos देखनी हो, तो आप मेरे चैनल के playlist में जाके देख सकते हैं, और अगर आपने मेरे चैनल अभी तब subscribe ने किया है, तो please मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, और अगर आपको मेरे videos पसंद आएं, तो अपने family और friends के साथ share करें, THANK YOU